नमस्कार दोस्तों, मैं रविंदर सिंह एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं आरपीएससी 2016 का एग्ज़ाम, ड्राइंग का फर्स्ट एग्ज़ाम है ये। और इससे पहले मैंने आरपीएससी 2016 का ही ड्राइंग का सेकंड पेपर है वो आपके साथ शेयर किया था। दोस्तों, जिन्होंने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उसे भी ज़रूर देख लें। और अपना वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon दबाएं। bell icon दबाने से ये बेनिफिट होगा कि मेरे हर नए वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। दोस्तों, क्योंकि मैं फ़ाइन आर्ट के ऊपर यह अपने वीडियो हैं लगातार अपलोड कर रहा हूं। जो नए व्यूवर हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और bell icon दबाएं। दोस्तों, अब हम देख लेते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। पहला हमारा जो क्वेश्चन है वो है कि चार वेदों में से गत्यात्मक वेद कौन सा है। दोस्तों, गत्यात्मक वेद जो चार ऑप्शन नीचे दिए गए हैं उनमें से जो नंबर थ्री है सामवेद, ठीक है, इसका आंसर हुआ सामवेद। तो हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि लेपिस लाजुली से कौन सा रंग बनता है। दोस्तों, लेपिस जो लाजुली होता है वो एक किस्म का पत्थर होता है जिससे पुराने समय में नीला रंग है वो बनाया जाता था, ठीक है। तो इसका आंसर है नंबर टू। तो हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि वस्तु निरपेक्ष अमूर्त चित्रण में किसका महत्व सर्वोपरि होता है। दोस्तों, निम्न जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से जो हमारा आंसर है वो है नंबर थ्री, ठीक है, संयोजन इसका सर्वोपरि गुण होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर हम देखते हैं। नंबर फोर क्वेश्चन है कि विशाल तराशे हुए लकड़ी के टोटम पोल, ठीक है, टोटम पोल होते हैं दोस्तों, जिसको जो अमेरिका में उसको एक पिलर की तरह उसको डेकोरेटिव किया जाता है, निम्नलिखित में से किस आदम जाति से संबंधित है। तो दोस्तों, जो अमेरिकन रेड इंडियंस हैं ये टोटम पोल उनसे संबंधित है। तो इसका ऑप्शन नंबर फोर इसका आंसर है। नंबर फिफ्थ क्वेश्चन हम देख लेते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन हमें हमारा है कि स्पेस क्या है, ठीक है, स्पेस पूछा है, स्पेस क्या है। दोस्तों, स्पेस होता है क्षेत्र, एरिया, ठीक है, एन एरिया। तो इसका आंसर है नंबर वन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हम देख लेते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन हमारा है कि रंग का मूल कार्य यह सुझाना है। तो रंग का दोस्तों मूल कार्य क्या सुझाना है, तो इसका आंसर है नंबर फोर, भाव। तो इसका आंसर हो गया नंबर फोर। दोस्तों, हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसके अंदर वन फिफ्टी के वन फिफ्टी के से भी ज़्यादा, सॉरी वन फिफ्टी क्वेश्चन है और तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, तो हम जल्दी जल्दी इसके आंसर हैं वो आपको बता रहे हैं, आप अपना आंसर सोच सकते हैं। तो ये दोस्तों नेक्स्ट कावड़, कावड़ निर्माण में किस पेड़ की लकड़ी प्रयुक्त की जाती है? दोस्तों जो ये लकड़ी है वो की जाती है साल पेड़ की, ठीक है। तो सालर पेड़ की वो लकड़ी है वो इसके अंदर प्रयुक्त की जाती है। तो नंबर टू हमारा आंसर है। तो हम देख लेते हैं question number eight. Question number eight हमारा है खेरादी, खेरादी सुथार जाति के लोग किस लोक कला परंपरा से संबंध है? दोस्तों ये क्वेश्चन नंबर एट है, इसके ऑप्शन जो दिए हुए हैं वो संबंधित हैं कावड़ से, ठीक है। तो इसका आंसर है नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि वेद, वेदों में सबसे पवित्र श्लोक है वो कौन सा माना गया है? दोस्तों सबसे पवित्र जो श्लोक माना गया है वो गायत्री मंत्र। तो ठीक है, इसका आंसर है एक, गायत्री मंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि वेदांगों को क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो नीचे वेदांग दिए गए हैं दोस्तों, इनमें से जो नंबर थ्री है वो सॉरी सॉरी जो नंबर फोर है वो हमारा आंसर है, ठीक है। तो नंबर फोर है सबसे पहले शिक्षा, उसके बाद छंद, व्याकरण, ठीक है, निरूपण, फिर कल्प, लास्ट में सिक्स्थ है ज्योतिष। तो ये थी हमारा आंसर नंबर फोर। हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है इलेवन, इलेवन क्वेश्चन में पूछा गया है कि वैदिक परंपरा में वर्णित विभिन्न ईश्वरीय रूप कौन से हैं? दोस्तों वैदिक जो परंपरा में जो वर्णित ईश्वरीय रूप हैं दोस्तों वो हैं अग्नि, इंद्र, वायु और सूर्य, ठीक है। तो हमारा जो आंसर है नंबर थ्री, ठीक है, अग्नि, इंद्र, वायु और सूर्य। तो ये था हमारा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं नंबर ट्वेल्व कि प्री हिस्टोरिक इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? हर बार मोस्टली क्वेश्चन पेपर में ये क्वेश्चन दोस्तों आ जाता है। तो हमारा आंसर है वो है स्टुअर्ट पिकार्ड, पिगार्ड, ठीक है, सेकंड इसका आंसर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, नेट की दृष्टि से भी ये जो पेपर है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देख लेते हैं कि पोत, पोत दोस्तों क्या है? पोत होता है धरातलीय गुण, किसी वस्तु का, चित्र का, ठीक है। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा सादृश्य रंग है? तो दोस्तों इनमें से जो सादृश्य रंग है वो है पीला और नारंगी, ठीक है। तो देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है फिफ्टीन, फिफ्टींथ क्वेश्चन है कि बांदा, मिर्जापुर के प्रागैतिहासिक शैलचित्र स्थानों की खोज किसने की थी? दोस्तों ये खोज जो की है वो है जॉन कार्कब्रन और ए करले। तो नंबर फोर इसका आंसर सही है। हम चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख लेते हैं। सिक्सटीन जो क्वेश्चन है वो है किसी द्रव्य से क्ले को मजबूत प्राप्त होती है। दोस्तों कौन सा द्रव्य होता है जिससे जो मिट्टी होती है, क्ले होती है, उसको मजबूती प्राप्त होती है? वो होता है दोस्तों ग्रोग। ठीक है, ग्रोग होता है। नंबर टू इसका आंसर है ग्रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन, वो है कि चित्रकृति पाबूजी राठौर किसने चित्रित की? ठीक है दोस्तों, तो पाबूजी जो राठौर चित्रित की वो है कृपाल सिंह शेखावत। ठीक है, तो इसका आंसर है बी। क्वेश्चन हम देख लेते हैं एटीन। एटीन क्वेश्चन हमारा है कि पुस्तक Jain miniature from western India के लेखक हैं दोस्तों वो कौन है? तो दोस्तों नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से जो नंबर वन हमारा ऑप्शन है वो इसका आंसर है डॉक्टर मोतीचंद, इसका सही आंसर है। हम देख लेते हैं आगे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। नाइनटीन क्वेश्चन हमारा है कि चित्रकार निसारदीन ने चावंड रागमाला का चित्रण कब किया है? तो दोस्तों इन्होंने जो चित्रण किया है वो किया है नंबर थ्री यानी कि सोलह सौ पाँच ईस्वी में। तब तक मैं क्वेश्चन बोलता हूं दोस्तों, आप अपना जो आंसर है वो सोच सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि राजस्थान के अग्रणी अमूर्त चित्रकार का नाम बताएं। दोस्तों अग्रणी और अमूर्त चित्रकार का नाम बताना है दोस्तों, तो इसका जो आंसर है वो है सुरेश शर्मा। ठीक है, तो बी इसका सेकंड इसका आंसर है। तो हम देख लेते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है ट्वेंटी वन, ये हड़प्पा से प्राप्त हड़प्पा से प्राप्त पुरुष नर्तक का धड़ बनाया गया है। दोस्तों वो बनाया गया है स्लेटी चूना पत्थर से, तो एक इसका आंसर हो गया। क्वेश्चन आगे है कि मोलाराम किस शैली से संबंधित है? मोलाराम दोस्तों संबंधित है गढ़वाल शैली से। ठीक है, तो इसका आंसर है नंबर थ्री। क्वेश्चन हमारा आ गया है ट्वेंटी थ्री कि राजस्थान का प्राचीन व प्रारंभिक रागमाला चित्रण कौन सा है? तो दोस्तों इसका आंसर है हमारा चुनार रागमाला। मुझे दोस्तों इस क्वेश्चन के अंदर थोड़ा सा डाउट है, तो आप मेरे डाउट को क्लियर करें और जो व्यूवर्स हैं उनके भी, जिसको आप इस क्वेश्चन में जो कॉन्फिडेंस है वही बच्चा जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री डालकर इसका आंसर जो है वो डाल सकता है। तो जो ऑप्शन के अकॉर्डिंग चुनार रागमाला इसका आंसर दिया गया है। हम चलते हैं आगे, हमारा क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर कि सचित्र ग्रंथ तारीख ए खानदान ए तैमूरिया किस संग्रहालय में सुरक्षित है? दोस्तों ये सुरक्षित है खुदाबख्श पुस्तकालय जो कि पटना में है। ठीक है, तो क्वेश्चन आ सकता है खुदाबख्श पुस्तकालय कहाँ है? पटना में है। अल्बर्ट म्यूजियम कहाँ है? जयपुर में है। राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। भारत कला भवन ये बनारस में। तो इनको भी हम याद कर सकते हैं यहाँ से। तो इसका आंसर हुआ दोस्तों थर्ड। हम चलते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कि मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किस तट पर स्थित है? दोस्तों ये स्थित है उसके पश्चिमी तट पर। ठीक है, तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए। दोस्तों क्वेश्चन हम आगे देख लेते हैं कि इनमें से कला आलोचक को पहचानना है। ठीक है, कला आलोचक को दोस्तों पहचानना है तो वो है चार्ल्स फाबरी, जो नंबर थ्री हमारा आंसर है चार्ल्स फाबरी। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि भारतीय पुरातत्व का जनक कौन है? तो नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो सर जेंडर अलेक्जेंडर जो कनिंघम जी हैं वो भारतीय पुरातत्व के जनक माने जाते हैं। तो क्वेश्चन हमारा देखते हैं ट्वेंटी एट्थ की पुस्तक कौन सी अजंता म्यूरल के लेखक दोस्तों कौन है? तो अजंता म्यूरल के जो लेखक हैं वो है अजीत घोष। तो नंबर थ्री इसका आंसर है। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि किस कलाकार इतिहासकार ने भारतीय लघु चित्रण शैली को घराना शैली को पहचाना? ठीक है, किस कला इतिहासकार ने भारतीय लघु चित्र शैली में घराना शैली को दोस्तों पहचाना? तो वो थी नंबर एक बी एन गोस्वामी जी। ठीक है, तो हम चलते हैं आगे। हमारा क्वेश्चन है थर्टी कि प्रसिद्ध चित्रकार परखू के चित्र किस शैली से हैं? दोस्तों परखू के जो चित्र हैं वो हैं कांगड़ा शैली से। ठीक है, तो हम आगे चल लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं। थर्टी वन क्वेश्चन हमारा है कि भारतीय चित्रकला के लेखक कौन है? तो भारतीय चित्रकला जो पुस्तक है उनके लेखक है दोस्तों पर्सी ब्राउन। तो इसका आंसर है नंबर सी। दोस्तों यदि आपको किसी क्वेश्चन के आंसर में डाउट है और आप उसके अंदर कंफर्म हैं तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन नंबर डालें और उसका आंसर डालें, ताकि जो व्यूवर्स हैं, बाकी व्यूवर्स हैं, उन तक ये गलत मैसेज ना जाए, वो अपने आंसर को स्पष्ट कर सकें। दोस्तों हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है थर्टी टू कि द्वार मार्ग पर पार्श्व में स्थित सूर्य और इंद्र के आभार शिल्प स्थित हैं। दोस्तों वो कौन सी निम्नलिखित गुफाओं में वो स्थित है जिसके द्वार मार्ग के पार्श्व में स्थित सूर्य और इंद्र की उभारदार शिल्प वो मौजूद हैं? तो दोस्तों वो हैं भांजा गुफाओं में, ठीक है। तो इसका आंसर है ए, भांजा गुफाएं। तो हम चलते हैं आगे। थर्टी थ्री क्वेश्चन हमारा है कि भारतीय कला में हर्मिका शब्द, हर्मिका शब्द दोस्तों ये किससे जुड़ा हुआ है, ठीक है, कौन सी विद्या से ये संबंधित क्वेश्चन है? तो ये है स्तूप स्थापत्य से, ठीक है। तो आगे चलते हैं क्वेश्चन थर्टी फोर कि चित्रकार नैनसुख, नैनसुख और माणक किस परंपरागत शैली से जुड़े हुए थे? दोस्तों वो जुड़े हुए थे गुलेर शैली से, ठीक है। तो इसका आंसर है नंबर एक। तो हम चलते हैं आगे, हमारा क्वेश्चन देख लेते हैं थर्टी फाइव कि कुषाण सम्राट कनिष्क की मस्तक विहीन प्रतिमा किस संग्रहालय में रखी हुई है? दोस्तों मथुरा से थी तो मथुरा संग्रहालय में ही वो रखी हुई है। पुरातत्व संग्रहालय मथुरा में वो रखी हुई है। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देख लेते हैं कि सोन किरवा, सोन किरवा यानी कि कीट पंख, ठीक है, कोई इंसेक्ट जो कीड़ा होता है उसके पंख किस लघु चित्रण शैली में प्रयुक्त होता था? तो दोस्तों ये होता था बसोली शैली में। तो इसका आंसर है नंबर एक, बसोली शैली। क्वेश्चन हम देख लेते हैं नेक्स्ट थर्टी सेवन। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसके अंदर है, नेट के लेवल के ये इसके अंदर क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो हम देख लेते हैं कि भारतीय वास्तुकला में सर्वप्रथम मेहराब युक्त प्रवेश द्वार कहाँ पाया जाता है? नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से जो हमारा सही आंसर है वो देख लेते हैं। जो नंबर थ्री हमारा जो है लोमेश ऋषि केव, वो इसका आंसर है। इंग्लिश मीडियम में हम निशान लगा देते हैं लोमेश, लोमेश ऋषि केव बिहार में जो है दोस्तों वहाँ ये मेहराब द्वार युक्त प्रवेश द्वार बनाए गए हैं, ठीक है। तो इसके अलावा भी यहाँ पर तीन चार ऑप्शन है। भीमबेटका मध्य प्रदेश में है, भांजा गुफा महाराष्ट्र में है, ठीक है, उदयगिरी की गुफाएं, इस प्रकार से ऑप्शन दिए हुए हैं। तो इसका आंसर है लोमेश ऋषि गुफाएं। क्वेश्चन हमारा है निम्नलिखित में से कौन सा चित्र सचित्र ग्रंथ पारंपरिक मुगल शैली का है? तो चार ऑप्शन हमारे नीचे जो है वो दिए गए हैं, इनमें से जो नंबर टू है दास्तान अमीर हमजा जो है वो मुगल कला से संबंधित जो ग्रंथ है। तो आगे हम देख लेते हैं Thirty nine, the Krishna legend in Pahari painting. तो पहाड़ी पेंटिंग ऊपर काफ़ी सारी बुकें जो तो दोस्तों एम एस रंधावा जी ने लिखे हैं, तो इसका आंसर है एम एस रंधावा। ठीक है, तो आगे हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी कि अजंता की किस गुफा में शिवी जातक नामक कथा चित्रित है। तो अजंता की दोस्तों गुफा नंबर जो एक है उसमें ये जो है चित्रित कथा है। तो question number forty one, forty one है, सारनाथ बुद्ध प्रतिमा किस पत्थर से निर्मित है? दोस्तों ये जो मूर्ति है ये निर्मित है चुनार बलवा पत्थर में, तो नंबर वन इसका आंसर है। ठीक है, तो आगे है लोथल और कालीबंगा दोनों किससे संबंधित हैं दोस्तों? तो ये हड़प्पाकालीन स्थल है, तो इसका आंसर है हड़प्पाकालीन स्थल। फोर्टी थ्री क्वेश्चन हमारा है, गांधार की मूर्ति शिल्प अधिकतर किस पत्थर से निर्मित है? तो दोस्तों गांधार के जो मूर्ति शिल्प है वो दोस्तों संबंधित है यहाँ पर चिस्ट पत्थर से। ठीक है, ये चिस्ट पत्थर जो सेकंड नंबर का जो हमारा आंसर है वो इसका सही उत्तर है। आगे हम चलते हैं फोर्टी फोर, प्राचीन ग्रीक में स्त्री और पुरुष मूर्तियों को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों नियमन जो है चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिनमें से जो हमारा आंसर है वो है नंबर थ्री कुरोश और कोरे। ठीक है, आगे हम देख लेते हैं नंबर फोर्टी फाइव कि रोम स्थित संगमरमर से निर्मित विख्यात मूर्ति शिल्प मोमेज, मोमेज किसकी रचना है? तो दोस्तों ये रचना है माइकल एंजिलो की। ठीक है, तो हम क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव देख रहे थे, अब हम देखते हैं फोर्टी सिक्स। फोर्टी सिक्स क्वेश्चन हमारा है कि वास्तुकला में प्रयुक्त पदबंध अबेकस, इटासिस और बोलुटेस निम्नलिखित में से किस से उनका जो है वो संबंध है? तो दोस्तों इनका जो संबंध है वो है आयनिक आर्डर, जो नंबर एक पर ये संबंधित है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है कि वृषभों वाला कक्ष शब्द किस गुफा के लिए प्रयुक्त किया गया है? दोस्तों काफ़ी फेमस है ये भी, तो ये लास्को गुफा के लिए शब्द जो है प्रयुक्त किया गया है, वहाँ पर ये कक्ष मौजूद है। Question forty eight, school of Athens नामक कृति किस चित्रकार के मतलब कृति का चित्रकार कौन है? तो, तो इसका जो चित्रकार है वो है राफेल। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नंबर थ्री इसका आंसर है। हम देख लेते हैं आगे क्वेश्चन हमारा है फोर्टी नाइन। फोर्टी नाइन है मानव शरीर की आदर्श अनुपातिक आकृति विटवियन फ्राम, विटवियन फ्राम की रचना किसने की है? दोस्तों ये रचना की है लियोनार्डो दा विंची ने। ठीक है, तो नंबर टू इसका सही आंसर है। आगे हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखते हैं कि चित्र बसंत की रूपक कथा किस चित्रकार से संबंधित है? दोस्तों ये संबंधित है नंबर फोर बोत्तिचेली। ठीक है, इसका आंसर है नंबर फोर बोत्तिचेली। दोस्तों किसी क्वेश्चन के आंसर में डाउट है तो आप ज़रूर उसको ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है केनन शब्द, केनन शब्द ग्रीक कला में सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रयुक्त किया गया था? केनन शब्द की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं तो दोस्तों वो प्रयुक्त किया गया था पोलिक्लाइट्स के द्वारा। ठीक है, पोलिक्लाइट्स के द्वारा। आगे हम चलते हैं फिफ्टी टू, फिफ्टी टू क्वेश्चन हमारा है कि एक्रोपोलिस शब्द किससे संबंधित है? जो एक्रोपोलिस शब्द है दोस्तों वो संबंधित है नगर से। ठीक है, तो इसका आंसर है ये नगर यानी कि सिटी। ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं उन चित्रकारों को पहचानिए जो जर्मन पुनर्जागरण काल से संबंधित हैं। तो नीचे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से दोस्तों जो हमारा आंसर है वो है नंबर वन ड्यूरर एवं लुकास क्रेनेक। ठीक है, तो हाँ चलते हैं आगे। फिफ्टी फोर क्वेश्चन है कि विंची की कृति अंतिम भोज किस माध्यम में निर्मित है? तो दोस्तों ये निर्मित है फ्रैंको में। ठीक है, तो नंबर फोर इसका आंसर है। तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फिफ्टी फाइव क्वेश्चन है कि प्रारंभिक ईसाई चित्रकला के उदाहरण प्राप्त होते हैं। दोस्तों ईसाई चित्रकला के जो सबसे पहले जो उदाहरण प्राप्त होते हैं वो होते हैं रोम की समाधि घरों में। ठीक है, तो नंबर एक इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स कह रहा है कि काली और लाल आकृतियां किस से संबंध है? तो काली और जो लाल आकृतियां हैं दोस्तों वो संबंधित हैं एथेनियन पात्रों से। ठीक है, एथेनियन पात्रों से वो संबंधित है। नंबर फिफ्टी सेवन क्वेश्चन हमारा है कि खुफू खरफे और मेकुरे की पिरामिड कहाँ है? ये पिरामिडों के जो नाम है दोस्तों, और ये जो पिरामिड है ये स्थित है नंबर थ्री यानी कि गीजा में। ठीक है, तो आगे हम देख लेते हैं 58 क्वेश्चन हमारा है कि पार्थेन यानी कि अर्थेना मंदिर ग्रीक वास्तुकला किस शैली में निर्मित है? तो दोस्तों ये जो निर्मित है ये है डोरिक में। ठीक है, डोरिक। पार्थेनन पार्थेनन अर्थेना मंदिर ग्रीक वास्तुकला की शैली में निर्मित है, तो ये डोरियन वास्तुकला में निर्मित है, इसका आंसर है। हम देख लेते हैं 59 क्वेश्चन हमारा है, शब्द पेचीपोड्स, शब्द पेचीपोड्स यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला में किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो ये प्रयुक्त हुआ है मानव शरीर के लिए, तो नंबर थ्री इसका आंसर है मानव शरीर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी हमारा है, नाग देवी, नाग देवी प्रतिमा किस सभ्यता से संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों अक्षाद, तो नंबर टू इसका आंसर हो गया। ठीक है, सॉरी इसका जो आंसर है वो है नंबर एक, नंबर एक मियोन, मीनो, मीनोअन से ये संबंधित है, नागदेवी प्रतिमा मिनोअन सभ्यता से संबंधित है। और 61 क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि मरती हुई शेरनी, मरती हुई शेरनी नामक उभारदार मूर्ति शिल्प किस संग्रहालय में संग्रहित है? तो दोस्तों ये संग्रहित है ब्रिटिश संग्रहालय लंदन में। ठीक है, क्वेश्चन देख लेते हैं आगे। आगे हमारा क्वेश्चन है, मानवमुखी पंखयुक्त वृषभ किस सभ्यता से संबंधित है? तो दोस्तों ये संबंधित है असीरियन। ठीक है, नंबर वन इसका आंसर है असीरियन सभ्यता से ये संबंधित संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि सोलहवीं शताब्दी में पादुआ में बने भित्ति चित्र किस क्रांतिकारी चित्रकार ने बनाए हैं? तो दोस्तों वो बनाए हैं नंबर टू जोतो इसका आंसर है। ठीक है, जोतो, तो ये चित्र उन्होंने बनाए हैं। हम देख लेते हैं आगे 64 क्वेश्चन है कि द लामासु प्रतिनिधित्व करता है, तो द लामानुस जो प्रतिनिधित्व करता है दोस्तों वो करता है मानवमुखी पंखयुक्त वृषभ से, तो नंबर वन इसका आंसर है सही, पंखयुक्त वृषभ का वो प्रतिनिधित्व करता है। तो क्वेश्चन नंबर 65 हमारा है, पेरिस का नोत्रेदाम चर्च किस शैली में है? दोस्तों पेरिस का नोत्रेदाम जो चर्च वो पूछा गया है दोस्तों, वो संबंधित है गोथिक शैली से, तो इसका आंसर हुआ गोथिक शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि सफुमेरो सफुमेरो विधि का आविष्कार किस पुनर्जागरणकालीन चित्रकार ने किया है? तो दोस्तों ये किया है लियोनार्डो दा विंची ने। तो हमारा जो आंसर है वो है नंबर फोर। क्वेश्चन हमारा सिक्सटी सेवन है। सिक्सटी सेवन क्वेश्चन हमारा है कि प्रस्तर खंड यानी कि स्टोन हेज, स्टोन हेज होते हैं दोस्तों, बनाए जाते थे पहले समय को ध्यान में रखने के लिए। तो इसका जो आंसर है वो है इंग्लैंड, ठीक है। तो इसका आंसर है दोस्तों इंग्लैंड। तो नंबर टू इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि सिंधु घाटी की सभ्यता के संदर्भ में जानने के लिए निम्नलिखित में से प्रमुख स्रोत कौन सा है? तो ये दोस्तों ये इस बार नेट में भी था एग्जाम क्वेश्चन, तो ये पुरातत्व जो उत्खनन है ये इसका सही आंसर है नंबर टू। विप विप्रलब्धा शब्द का संबंध है, तो विप्रलब्धा जो शब्द है दोस्तों उसका जो संबंध है वो है नायिका भेद से। तो नंबर फोर इसका आंसर हो गया नायिका भेद। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है सेवेंटी, सेवेंटी क्वेश्चन है कि ध्वनि सिद्धांत का संबंध है। दोस्तों ध्वनि सिद्धांत का जो संबंध है वो है आनंद वर्मन से, ठीक है, आनंद वर्धन से। तो बीस का आंसर हो गया। आगे हम देख लेते हैं कि श्रृंगार शतक नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है। श्रृंगार शतक के जो रचयिता हैं दोस्तों वो हैं भरतरी, ठीक है, भरतरी इसका आंसर है नंबर थ्री। आगे सेवेंटी टू क्वेश्चन हमारा है, सेवेंटी टू है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग दिल्ली ने प्रोफेसर अमेरिट्स की उपाधि से किस चित्रकार को सम्मानित किया था? दोस्तों ये सम्मानित किया है देवी नंदन शर्मा, देवकी नंदन शर्मा को ये उन्होंने जो सम्मानित किया है। तो नंबर टू इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट हमारा है कि आनंद कुमार स्वामी ने क्यूरेटर के रूप में अपनी सेवाएं प्रदान की। तो उन्होंने अपनी सेवाएं जो प्रदान की हैं दोस्तों वो की हैं बोस्टन संग्रहालय जो यूएसए में है। नंबर थ्री हमारा सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव हम देख लेते हैं। अनुमितिवाद, अनुमितिवाद का सिद्धांत जो है वो किसने प्रतिपादित किया है? तो वो किया है शंकुक ने, जो नंबर टू ऑप्शन में है आंसर है। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन है प्रबंध कोश, प्रबंध कोश नामक ग्रंथ में कितने प्रकार की कलाओं का उल्लेख है? तो सौ दो सौ सेवेंटी टू कलाओं का उसके अंदर उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट है घोरमंडल की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? दोस्तों जो घोरमंडल की जो गुफाएं हैं वो स्थित हैं मिर्जापुर की पहाड़ियों में। तो नंबर टू इसका आंसर है मिर्जा मिर्जापुर की पहाड़ियों में। नाट्य शास्त्र में कितने प्रकार के रसों की व्याख्या की गई है? दोस्तों नाट्य शास्त्र में जो व्याख्या की गई है, ठीक है, रसों की, रसों की जो व्याख्या की गई है नाट्यशास्त्र में वो की गई है एट, ठीक है। तो नंबर टू हमारा ऑप्शन है एट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं सेवेंटी नाइन की आलंबन और उद्दीपन, आलंबन और उद्दीपन निम्नलिखित में से किसके प्रकार हैं? दोस्तों ये विभाव के प्रकार हैं। तो आगे हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट्टी। एट्टी क्वेश्चन हमारा है, दिए गए जोड़ों में सही नहीं पूछा गया है, इनमें से कौन सा सही नहीं है? दोस्तों इनके अंदर जो हमारा आंसर है वो है नंबर एक, तिलक मंजरी ग्यारहवीं शताब्दी में, ये सही नहीं है। बाकी कर्ण सुंदरी ग्यारहवीं में है, कादम्बरी ये सातवीं में है और मानसोल्लास ये बारहवीं शताब्दी में जो निर्मित इनको किया गया है। क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है, हमको मैच करना है तो हम देख लेते हैं। तो काफ़ी लंबा जो दोस्तों ये वीडियो होने वाला है। तो इसका है सबसे पहले जो पूछा गया है वो है कि पाइका, पाइका दोस्तों क्या होता है? पाइका होता है एक रेखा की लंबाई, ठीक है, रेखा की लंबाई मापने की एक इकाई है पाइका। फॉन्ट क्या होता है दोस्तों? फॉन्ट होता है टाइप, ठीक है। पोत, उसके बाद देखते हैं पोत जो होता है वो धरातरी गुण होता है, ह्यू होता है, ये रंग से संबंधित है। तो नंबर जो टू है दोस्तों वो इसका आंसर बनता है, ठीक है। तो नंबर टू इसका आंसर हो गया। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि एटी टू की राजस्थान ललित कला अकादमी की स्थापना किस वर्ष की गई है? तो राजस्थान अकादमी की स्थापना की है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। हम चलते हैं आगे, हमारा क्वेश्चन है एटी थ्री। एटी थ्री दोस्तों ये हमें मैच करना है, मैच करना है। इसका जो आंसर है दोस्तों वो है नंबर थ्री, ठीक है। तो इसके अंदर हम इसको मैच कर लेते हैं। इसके अंदर ए का नंबर फोर है महाराष्ट्र है, चित्रकथा परंपरा से संबंधित है। और जो गुजरात है दोस्तों, गुजरात संबंधित है नंबर थ्री जो गरोड़ा परंपरा से, ठीक है। राजस्थान ये फड़ और कावड़ से संबंधित है। बंगाल जो है पटवा परंपरा से संबंधित है। तो आगे हमारा क्वेश्चन हम देख लेते हैं नंबर एटी फोर। एटी फोर क्वेश्चन हमारा है वो है कि डांसिंग गर्ल, ये भी मैचिट है और इसका जो आंसर है वो है नंबर एक, ठीक है। तो एक नंबर एक है, तो यहाँ पर हम इसको मैच कर लेते हैं। वो है कि डांसिंग गर्ल ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है, ठीक है। उसके बाद है सुल्तानगंज के जो बुद्ध जी की मूर्ति है वो प्राप्त हुई है, वो है सिटी संग्रहालय बर, बर्मिंघम में, ठीक है। उसके बाद है जो परखम यक्ष है वो है दोस्तों पुरातत्व संग्रहालय मथुरा में। और रिवर गंगेज जो गंगा का अवतरण है वो बोस्टन संग्रहालय में स्थित है। तो ये था हमारा क्वेश्चन। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा 85 है। 85 क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित स्तूप, निम्नलिखित स्तूपों को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। सांची स्तूप, सारनाथ स्तूप, अमरावती स्तूप और भरूच स्तूप। दोस्तों ये हमारा क्वेश्चन 85 जो नंबर 3 है दोस्तों वो इसका आंसर है नंबर थ्री। नंबर 3 है 1, ठीक है। सबसे पहले तो यही है वन, नंबर 1, ठीक है। फिर नंबर 2 पे भरूच स्तूप है, फिर जो नंबर 3 है, ठीक है, वो है नंबर ये 3 है, और जो लास्ट में बचता है सारनाथ, ये नंबर 4 पे आता है। तो ये इसका सही क्रम बनता है। हम चलते हैं आगे। यदि कुछ नए क्वेश्चन आपको मिलते हैं दोस्तों तो ज़रूर आप उनको नोट कर लें। तो हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 86 की। 86 के अंदर दोस्तों सुमेलित करना है और इसके आंसर है नंबर 1। नंबर 1 इसका आंसर है। सबसे पहले है विशाखा दत्त। विशाखा दत्त संबंधित है मुद्रा राक्षस इनकी कृति है, ठीक है। उसके बाद है ब, ब है शूद्रक। शूद्रक का संबंध दोस्तों ये है मृच्छकटिकम से इनके लिखित है। उसके बाद है कालिदास। कालिदास का संबंध दोस्तों मालविका अग्निमित्रम से है। और भास का है दोस्तों वो है स्वप्ना वास्तवादता। तो इसका नंबर 1 इसका आंसर है। आप ज़रूर कुछ नई चीज़ें मिलती हैं तो वीडियो को पोस्ट करके ज़रूर लिख लें, नोट करें और एग्जाम में जाने से पहले दोस्तों ज़रूर देखकर जाएं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है 87। 87 जो हमारा क्वेश्चन है उसका आंसर बनता है नंबर 3 ए। ए का संबंध है नंबर 4 जो चित्रकार है गोवर्धन, ये गुलेर शैली से हैं, ठीक है। उसके बाद है बे का संबंध नंबर 3 कांगड़ा संसारचंद से संबंधित है। बसोली जो से है हमारा बसोली वो दोस्तों संबंधित है अमृतपाल से, और नूरपुर है ये जगत सिंह से संबंधित है। तो ये था मैचिक का काफ़ी नेट जो क्वेश्चन पेपर है दोस्तों बिल्कुल नेट के पैटर्न से तैयार किया गया है। तो हम क्वेश्चन नंबर 88 देख लेते हैं हमारा जो इस प्रकार से है। इसके अंदर भी दोस्तों मिलान करना है, जिसका जो आंसर बनता है वो है नंबर 2, यानी कि जो हर्जमहल, हर्जमल है, ठीक है, हर्जमहल का संबंध है नंबर 2, ये नूरपुर से इनका संबंध है, ठीक है। उसके बाद जो नैनसुख और मानक चित्रकार हैं वो गुलेर शैली से हैं दोनों ही, ठीक है। उसके बाद परखू फत्तू, परखू और फत्तू ये कांगड़ा से, और मोलाराम और यात्माराम दोस्तों गढ़वाल शैली से इनका संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं हमारा जो वो भी मैच इट है, और जो क्वेश्चन का नंबर हम देखते हैं 89, जो 89 क्वेश्चन हमारा है उसका आंसर है नंबर एक, नंबर एक इसका आंसर है। ठीक है, तो हम इसको मैच कर देते हैं। अशोककालीन सिंह सिंह की जो प्रतिमा है वो दोस्तों है अभी सारनाथ से हमें प्राप्त हुई है। उसके बाद कनिष्क की आवक्ष प्रतिमा, कनिष्क की जो आवक्ष प्रतिमा है वो मथुरा संग्रहालय में मथुरा से। और गोवर्धनधारी कृष्ण, ठीक है, गोवर्धनधारी कृष्ण ये दोस्तों है भारत कला भवन वाराणसी में। और दीदारगंज की यक्षी है दोस्तों ये पटना संग्रहालय में अभी संग्रहित है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। बिल्कुल नेट का पैटर्न से ये एग्जाम बना गया है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है हम सब के लिए। तो 90 क्वेश्चन है, उसमें भी मैच इट है और मैच इट के अंदर जो हमारा आंसर है वो है नंबर टू। ठीक है, नंबर टू है निहालचंद, ए में है निहालचंद जो संबंधित है दोस्तों किशनगढ़ शैली से। ब ब नंबर पे है मोलाराम, मोलाराम संबंधित है दोस्तों ये पहाड़ी शैली से। साहिब राम, साहिब राम संबंधित है जयपुर कलम से। और निसारदीन दोस्तों जो बच जाता है वो है मेवाड़ कलम से उसका संबंध है। तो ये था इसका आंसर। हम देखते हैं नेक्स्ट 91, 91 क्वेश्चन हमारा है। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो है नंबर एक। ठीक है, तो एक ही इसका आंसर है। तो कृपाल सिंह शेखावत दोस्तों वो प्रसिद्ध हैं, किसके लिए प्रसिद्ध हैं? तो वो ब्लू पोट्री के लिए संबंधित हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसके अंदर है। नंबर सेकंड है वो है गोवर्धन, गोवर्धन लाल जोशी। तो दोस्तों ये भीलों के चित्रों के रूप में वो फेमस हैं। तीसरा है P N Choyal, P N Choyal दोस्तों ये भैंसों की श्रृंखला के लिए, और द्वारिका प्रसाद शर्मा जी है दोस्तों ये घोड़ों की श्रृंखला के लिए प्रसिद्ध हैं। बाकी घोड़े की श्रृंखला, घोड़े का चित्र है वो एम एफ हुसैन जी का जो है फेमस है। तो आगे हम चलते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा 92, 92 क्वेश्चन में भी दोस्तों मैच इट है और जिसका आंसर है नंबर टू। ठीक है, तो नंबर टू है, टू निशान लगाने के बाद मैच करने में आसानी रहती है। तो वो है नंबर ए जॉर्जियन, जॉर्जियन संबंधित है द टेम्परेस्ट से। ठीक है, उसके बाद जो ब हमारा है जियोतो, जियोतो का संबंध दोस्तों नंबर थ्री पे है कि रैम्प ऑफ रेबाइंस, इनकी जो एक चित्र श्रृंखला है। और आगे है पुशीन, जो छः नंबर पे है पुशीन, वो है दोस्तों नंबर थ्री। ठीक है, मैंने जो लास्ट है दोस्तों ये इसके अकॉर्डिंग है जो गलत हो गया है, तो हम पहले इसको इरेज कर लेते हैं, हम दोबारा इसको मैच कर लेते हैं। तो नंबर टू इसका आंसर था। जो ए है दोस्तों, ए का संबंध है नंबर फोर से, द टेम्परेस से, और बी का संबंध है वो है नंबर टू से, ठीक है, ज्योतो का नंबर टू से, मर्त ईसा का विलाप पुशीन का नंबर थ्री से है, और जो लास्ट बचता है रूबेंस वो है गार्डन ऑफ लव। तो दोस्तों कुछ नए अगर क्वेश्चन मिलते हैं तो आप उन्हें ज़रूर नोट कर लें और अपने ही नोट्स दोस्तों तैयार करें और एग्जाम में जाने से पहले उन्हें ज़रूर देख कर जाएं। तो हम अभी क्वेश्चन पढ़ रहे हैं नाइन्टी थ्री, जिसका आंसर है नंबर टू, ठीक है, नाइन्टी थ्री क्वेश्चन हमारा है जिसका आंसर है नंबर टू, ठीक है, तो इसका आंसर नंबर टू है। तो हम इसको अभी मैच कर लेते हैं। नंबर ए है एक्रोपोलिस, एक्रोपोलिस है उसका संबंध है एथेंस से, नंबर फोर, ठीक है। और जो ब है हीगिया सोफिया, हीगिया सोफिया का संबंध है इस्तानबुल से, इस्तानबुल से। Column of Trajan, column of Trajan जो नंबर छः पे दिया गया है वो है दोस्तों नंबर टू रोम से। और जो लास्ट में बचता है इस्तर गेट दोस्तों ये बेबीलोन में से संबंधित है, बेबीलोन के अंदर ये है इस्तर गेट। तो हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है नाइन्टी फोर, जो है एक मैच इट, और जिसका आंसर है नंबर एक, ठीक है, A gate of paradise, paradise दोस्तों ये है घिबर्ती से संबंधित है इसका, घिबर्ती में। और सेकंड जो ब है हमारा वो है ब्राउन स्लेव, जो नंबर थ्री है माइकल एंजिलो की एक कृति है। थिंकर, थिंकर दोस्तों ये रोंदा की है। और द जुकोन ये दोनातेलो की जो पेंटिंग है, जो कृति है उनके द्वारा बनाई गई है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ninety five, ninety five question है दोस्तों, जिसका आंसर इसके अंदर नहीं दिया गया है, तो आप ज़रूर इसके, इस क्वेश्चन को ज़रूर नोट कर लें और इसके आंसर को ढूंढें और क्वेश्चन नंबर दोस्तों सेट करके, और आप जब कॉन्फिडेंस हैं तो इसका आंसर है कमेंट सेक्शन में डाल दें, ठीक है दोस्तों। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स क्वेश्चन है, इसका आंसर है नंबर एक, ठीक है, नंबर एक इसका आंसर है। तो हम देख लेते हैं थ्री ग्रेसेज, थ्री ग्रेसेज का संबंध है नंबर फोर राफेल से, राफेल से इसका संबंध है। नंबर बे, जो बे है दोस्तों वो है स्लीपिंग वीनस, स्लीपिंग वीनस है दोस्तों ये टीसिया की है, ठीक है, टीसिया के द्वारा बनाई गई है। नंबर छः है ट्रिब्यूट मनी, ट्रिब्यूट मनी ये नंबर टू मासाचियो, ठीक है, मासाचियो की है दोस्तों। और लास्ट जजमेंट है दोस्तों ये माइकल एंजिलो की फेमस करती है। ऐसे क्वेश्चनों में पहले आप देख लें जो आपको सबसे पहले आता है उसी का आप निशान लगाएं। तो क्वेश्चन हम देख लेते हैं नाइन्टी सेवन हमारा, नाइन्टी सेवन क्वेश्चन हमारा है, तो जिसका जो आंसर है वो है नंबर फोर, ठीक है। तो है virgin of the rocks, वर्जिन ऑफ द रॉक जिसका संबंध है लियोनार्डो दा विंची से। नंबर बे, बे दोस्तों हमारा आंसर है Sistine, Sistine Madonna, Sistine Madonna जिसका संबंध है टीसिया से। और मैडोना एंड चाइल्ड ये राफेल की है, राफेल के द्वारा बनाई गई। और मैडोना ऑफ लॉगनेक ये परमीजियोनियो, ठीक है, परमीजियो जियोनियोनो से इसका संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 98, 98 क्वेश्चन हमारा है जिसका जो आंसर है दोस्तों वो है नंबर 3। ठीक है, तो नंबर 3 इसका आंसर है। हम इसको मैच कर लेते हैं जो इस प्रकार से है। जो ए है अलंकार का सिद्धांत, तो दोस्तों ये भामह से संबंधित है, भामह के द्वारा दी गई। नंबर ब पे है अनुमितिवाद का सिद्धांत, अनुमितिवाद का जो सिद्धांत है दोस्तों वो है नंबर 1 शशुंक के द्वारा दिया गया। ठीक है, और उसके बाद ध्वनि सिद्धांत। ठीक है, तो ध्वनि सिद्धांत की बात की गई है तो ये संबंधित है आनंद वर्मन से। और अभिव्यक्तिवाद का संबंध दोस्तों ये है अभिनव गुप्त से। तो ये थे इसकी मैचिट। हम चलते हैं नेक्स्ट मैचिट की तरफ जो है 99 क्वेश्चन हमारा है जो इस प्रकार से है, जिसका जो आंसर है वो है नंबर 2। ठीक है दोस्तों, निशान लगाने के बाद हमें मैच करने में आसानी रहती है। तो ए के कुमार स्वामी, आनंद कुमार स्वामी संबंधित हैं दोस्तों, ये नंबर 4 डांसिंग ऑफ शिवा। ठीक है, ब, ब नंबर पे है मनोहर कोल, मनोहर कोल का संबंध है दोस्तों ट्रेड्स इन इंडिया पेंटिंग। ठीक है, ट्रेड्स इन इंडियन पेंटिंग ये इनके रची, रचना है। नंबर 6 है ए एच ब्राडिक, ए एच जो ब्राडिक है दोस्तों वह प्री हिस्टिक, प्री हिस्टोरिक पेंटिंग से। और डी एच गार्डन जो बच गए दोस्तों वो है इंडियन रॉक पेंटिंग के द्वारा। ठीक है, तो ये था इसका आंसर। ठीक है, तो हम चलते हैं नेक्स्ट हमारा जो मैचिट है वो देख लेते हैं। वो है हम क्वेश्चन देख रहे हैं दोस्तों हंड्रेड, हंड्रेड क्वेश्चन जिसका आंसर है नंबर 2। इसका आंसर है नंबर 2 की रसराज, रसराज का संबंध है वो है नंबर 4 मतीराम से। और रसमंजरी का जो संबंध है दोस्तों वो है भानुदत्त जी से। और रसिक प्रिया, रसिक प्रिया नंबर 3 केशवदास और प्रबंध कोश राजशेखर से जिसका संबंध है। ये इनकी रचनाएं हैं दोस्तों। तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, काफ़ी लंबा है ये वीडियो होने वाला है क्योंकि नेक्स्ट क्वेश्चन भी वो अभी कथन वाले हैं। बिल्कुल नेट के पैटर्न से ये क्वेश्चन पेपर जो है लिया गया है बच्चों से। तो हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 101 जो है सुरेश वर्मा का चित्र कौन सा है। तो सुरेश वर्मा का चित्र है दोस्तों वो है रेड ऑन रेड। ठीक है, तो नंबर 3 इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट हम देख लेते हैं एक सौ वन हंड्रेड टू जिसका आंसर है नंबर 2। ठीक है, तो है दस कुमार चरित, इसका संबंध है दंडी से, ठीक है, ठीक है। शिल्प सूत्र नंबर ब पे दिया गया है शिल्प सूत्र जो भुवन देव द्वारा है। और तिलक मंजरी, तिलक मंजरी जो दोस्तों धनपत राय धनपाल जी से संबंधित है। और श्रृंगार शतक दोस्तों ये भरतहरि से संबंधित ये रचना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं जो इस प्रकार से है, हमें कालक्रम जो है वो चयन करना है। तो 103वां क्वेश्चन है जिसका आंसर बनता है नंबर फोर। पहले प्रज्ञा पारमिता, फिर चोर पंचाशिका, फिर काल का चार कथा और लास्ट में है हमजानामा, जो नंबर फोर पे है इनमें से नंबर टू थी। तो ये सचित्र सचित्र पांडुलिपियों का सही काल का कालक्रम था जो ऑप्शन में दी गई है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो इस प्रकार से है कि निम्नलिखित स्मारकों को दक्षिण से उत्तर की ओर अवस्थित के अनुसार सही क्रम में आप जो है वो व्यवस्थित करें। तो दोस्तों हमारा जो आंसर है वो है नंबर टू। तो सबसे उत्तर में इनमें से जो दक्षिण में है वो है अमरावती स्तूप, उसके बाद सांची स्तूप है, उसके बाद हम जब उत्तर की तरफ जाते हैं सारनाथ, उसके बाद बनियान जो बुद्ध का बनियान का बुद्ध जो है इसका ये सही आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, एक सौ पाँचवा क्वेश्चन हमारा गया है, उसके अंदर पूछा गया है कालक्रम। तो निम्नलिखित चित्रकारों का जो कालक्रम है आरोही क्रम में, यानी कि चढ़ते क्रम में उसको हमें सही लगाना है। तो इसका आंसर है गोवर्धन, उसके बाद मंसूर, दसवंत और अब्दुस्समद जो है वो सही है, ये सबसे पहले थे, उसके बाद दसवंत थे, उसके बाद ये तो चढ़ते क्रम में हमने बनाया तो ठीक है। तो हम चलते हैं आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। एक सौ छवा, एक सौ छवा क्वेश्चन है दोस्तों, रंगों का सही क्रम जो है आप चयन करें। तो इसका आंसर है नंबर प्राथमिक कलर, द्वितीयक और तृतीयक और चतुर्थक। तो इसका आंसर है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि निम्नलिखित जो ऑप्शन है उसका जो आंसर है वो चयन करना है और अवरोही क्रम में यानी कि उतरते क्रम में निसारदीन, निसारदीन के नीचे आते हैं तो वीरजी भाटी, निहाल चंद और साहिब राम। तो इस प्रकार से नंबर थ्री जो है इसका आंसर बन जाता है। इनका दोस्तों अगर आप कालक्रम देखेंगे तो ये क्वेश्चन आराम से समझ में आ जाएंगे। एक सौ आठवां क्वेश्चन हमारा है कि विष्णु के अवतारों की दशावतार संकल्पना का सही अनुक्रम दोस्तों चुनना है हमें। तो इसका जो, जो विष्णु जी ने जो अवतार लिए थे तो सबसे पहले उन्होंने अवतार लिया था मत्स्य का, मछली का, फिर कूर्म का, वराह का और फिर लास्ट में नरसिंह का। तो ये थे इसका सही आंसर नंबर थ्री।
एक सौ नौवां क्वेश्चन हमारा है, वो है कि निम्नलिखित चित्रकला के षडांग का सही अनुक्रम का आप चयन करें। तो दोस्तों वो है रूप भेद प्रमाण भाव लावण्य योजना, तो मोस्टली बच्चों को याद होगा। नंबर टू इसका सही आंसर है। हम देख लेते हैं हमारा सम्रांगण सूत्राधार में वर्णित चित्रक्रम को क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। दोस्तों हम इसको जब करते हैं तो नंबर जो थ्री इसका आंसर है चित्रोद्देश्य, उसके बाद भूमिबंध और ला उसके बाद है लेप्यक्रम और लास्ट में है अंड प्रमाण। तो इसका आंसर नंबर थ्री है। दोस्तों मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि यदि कुछ नए क्वेश्चन मिलते हैं तो आप नोट्स बना लें, अपने नोट्स ही लास्ट में काम आते हैं, तो एग्जाम में जाने से पहले उन्हें ज़रूर देख कर जाएं। तो हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह है, जिसके अंदर भारतीय जो शास्त्रों का काल क्रमानुसार चयन करना है। इसका आंसर है नंबर टू बृहत संहिता, कादम्बरी, अभिनव भारती और पंचदशी। तो ये इसका आंसर बनता है। हम देख लेते हैं नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है एक सौ बारहवां। एक सौ बारहवां हमारा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित दार्शनिकों और कवियों को काल क्रमानुसार उनका चयन करें। दोस्तों जो हमारा जो आंसर है वो है नंबर फोर पाणिनि, ठीक है, उसके बाद भास, वात्स्यायन और लास्ट में है कालिदास, ठीक है। तो ये कवियों का कालक्रम अनुसार चयन था। हम चलते हैं नेक्स्ट एक सौ तेरहवां क्वेश्चन है, जिसका जो आंसर है दोस्तों वो है ये धातु मूर्तियां हैं दोस्तों, भारत में मिलने वाली धातु मूर्तियां और उनका कालक्रम है वो सेट करना है। तो सबसे पहले ये डांसिंग गर्ल, मोहनजोदड़ो, सुल्तानगंज की बुद्ध प्रतिमा, ठीक है, चोलकालीन पार्वती प्रतिमा, चोलकालीन नटराज प्रतिमा। तो इस प्रकार से इनका ये कालक्रम है और ये कहाँ से प्राप्त हुई है, आप ज़रूर क्वेश्चन को ध्यान से ज़रूर देखें। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि कालक्रम के अनुसार पर सही जो करना है, तो गुफाएं गुफाएं पूछी गई हैं, जो नंबर थ्री है वो हमारा आंसर है अजंता, उसके बाद करले, बादामी और लास्ट में यहाँ पर है एलोरा गुफाएं जो है वो निर्मित हुई है। तो ये था इनका कालक्रम। एक सौ पंद्रहवां क्वेश्चन हम देख लेते हैं, जो है इस प्रकार से जो चित्रकारों का जो कार्यक्रम जो पूछा गया है, नंबर थ्री जो हमारा आंसर है वो है गोवर्धन लाल जोशी बाबा, उसके बाद देवकीनंदन शर्मा, द्वारका प्रसाद, लास्ट में है कृपाल सिंह शेखावत। दोस्तों इनके डेट ऑफ बर्थ आप ज़रूर याद करें और देखें। तो हम चलते हैं आगे, नंबर एक सौ सोलहवां जो क्वेश्चन हमारा है, तो कालक्रम उसके अंदर दिया गया है, तो चित्रों का कालक्रम है, तो इसका जो आंसर है वो नंबर टू, ठीक है। बर्थ ऑफ वीनस, उसके बाद मोनालिसा स्कूल ऑफ एथेंस में कार्य है, उसके बाद है नूह का मद। तो नंबर टू इसका ऑप्शन का आंसर है। हम चलते हैं 117 का क्वेश्चन जो हमारा है वो है कि कालक्रम जो है वो चित्रकारों का बताना है हमें। तो इसका जो आंसर है वो नंबर थ्री है। सबसे पहले ज्योतो हैं, उसके बाद मासाचियो, उसके बाद बोत्तिचेली और लास्ट में जो है दोस्तों राफेल। तो ये था इसका आंसर। एक सौ अठारहवां क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि दोस्तों पुनर्जागरण कालीन जो चित्रकार हैं उनका जो कालक्रम है वो हमें बताना है। तो इसका आंसर है नंबर फोर, बोत्तिचेली, बेरोचियो, मोंटेग्ना और फ्रा एंजेलिको। तो एंजेलिको जो है ये लास्ट में है। तो ये था इनका कालक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं जो हमारा है एक सौ उन्नीसवां, निम्नलिखित मह सभ्यताओं का कालक्रम अनुसार उनको चुनिए। तो इनका जो आंसर है वो है नंबर थ्री, सुमेरियन सबसे पहले, उसके बाद है अक्साद सभ्यता और लास्ट में है असेरियन मिस्र। ठीक है दोस्तों, हम चलते हैं आगे, हमारा क्वेश्चन देख लेते हैं। जो एक सौ बीसवां क्वेश्चन है वो इस प्रकार है कि माइकल एंजिलो की कृतियाँ, माइकल एंजिलो की कृतियाँ को कालक्रम अनुसार उनको लगाना है। तो नंबर वन इसका आंसर है। सबसे पहले पिएटा, उसके बाद डेविड, फिर मोजेज और लास्ट में है राधा निनिन पिएटा। तो नंबर एक इसका आंसर है। सभी उनकी जो कृति है माइकल एंजिलो की, तो आप इन्हें ज़रूर नोट कर लें, कभी एग्जाम में अगर मिल जाए तो। एक सौ इक्कीसवां क्वेश्चन है वो हम देख लेते हैं, वो इस प्रकार से है कि निम्नलिखित स्मारक, जो निम्नलिखित स्मारक हैं उनको कालक्रम में घटते हुए यानी कि ऊपर से नीचे की ओर व्यवस्थित करना है। तो आंसर है नंबर फोर एरे एरेस्थम। ठीक है, उसके बाद है हंगिया सोफिया, फिर है कोजो कोलोजियम, लास्ट में है ग्रेट सिफक्स। तो ये था इसका कालक्रम। उसके बाद हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वो है कि जयदेव कृत गीत गोविंद किस चित्रकार ने चित्रित किया है। दोस्तों ये किया है राम गोपाल विश्व विजयवर्गीय ने ये चित्रित जो है किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि पुनर्जागरण कालीन चित्रकृतियों को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो ये क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईसवां है, जिसका आंसर है नंबर एक, the Tribune the the tribute money. उसके बाद है बर्थ ऑफ वीनस, उसके बाद है लास्ट सफ़र और लास्ट में है क्रिएशन ऑफ एडम। तो दोस्तों ये किसकी काल करती हैं आप ज़रूर देखें और नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ चौबीसवां क्वेश्चन हम देखेंगे, जिसका आंसर है दोस्तों वो नहीं मिला है, तो आपको यदि मिलता है तो कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन नंबर डालकर जरूर लिखें। दोस्तों इसके अंदर सही कालक्रम पूछा गया था, तो हम देख लेते हैं आगे हमारा क्वेश्चन एक सौ पच्चीसवां, एक सौ पच्चीसवां क्वेश्चन हमारा है, जिसका आंसर है नंबर फोर कालक्रम पूछना, E V Havell, Anand Kumar Swami, Stella Kramrisch और नेहा रंजन राय। तो ये थे सही कालक्रम। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो अभी कथन के आ गए हैं, ये भी काफ़ी ज्ञानवर्धक क्वेश्चन होते हैं दोस्तों। तो हम देख रहे हैं एक सौ छब्बीसवां क्वेश्चन, तो आरेखन समस्त दृश्य कलाओं का आधारभूत घटक है, ठीक है, क्योंकि इसके बिना रूप और छवि का निर्माण संभव नहीं है। तो इसका आंसर है दोस्तों नंबर टू, ए और आर दोनों ही सही हैं। एक सौ सत्ताईसवां क्वेश्चन हमारा है कि लोक कला में दैनिक जीवन का उपयोग की प्रत्यक्ष वस्तु अलंकरण और सुंदर बना दी जाती है। तर्क, क्योंकि लोक जीवन में जीवन सरल और अपरिष्कृत रूप से होता है, अतः लोक कलाकार ऐसी दैनिक वस्तुओं की नीरसता को दूर करके उन्हें सजीव व्यंजनों में बदल देता है। दोस्तों इसका जो आंसर है वो है नंबर थ्री, ए और आर दोनों ही सही है। ऐसे जो क्वेश्चन होते हैं दोस्तों वो मोस्टली सही मिलते हैं नेट में, तो ज़रा ध्यान से इनको पढ़ना होता है, ये ज्ञानवर्धक क्वेश्चन होते हैं। तो नंबर एक सौ अट्ठाईसवां क्वेश्चन हमारा है वो है कि प्राथमिक एवं द्वितीयक रंग के मिश्रण से तृतीयक रंग बनते हैं। बिल्कुल सही बात है, पहला कथन। थर्ड है जिसके कारण तृतीयक रंग दो रंगों का नाम जैसे नीला हरा, लाल बैंगनी और पीला नारंगी है। दोस्तों इसका जो ए कथन और आर कथन दोनों ही दोस्तों वो सही हैं, ठीक है। तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ उनतीसवां जो है कि डिजाइन की डिजाइन में रंग दर्शकों की मानस पर विभिन्न प्रभाव डालते हैं, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, डिजाइन प्रभाव डालते हैं क्योंकि संग सांस्कृतिक बोध के साथ साथ व्यक्तिगत अभिरुचि को भी वो प्रभावित करते हैं। बिल्कुल दोस्तों दोनों ही सही हैं। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं एक सौ तीसवां क्वेश्चन हमारा है वो है कि फ्रेस्को सेको की तुलना में फ्रेस्को बुनो में रंग ज़्यादा टिकाऊ होते हैं, ठीक है, बिल्कुल सही कथन है ये, क्योंकि फ्रेंको बुनो शुष्क प्रक्रिया है, जबकि फ्रेंसो सेको सीधे प्लास्टर पर चित्रित की गई है। दोस्तों यहाँ पर इसने जो है वो मिस्टेक कर दी है, तो इसका एक कथन ठीक है और दूसरा कथन जो है वो गलत है, तो नंबर थ्री इसका आंसर है। एक सौ इकतीसवां क्वेश्चन हमारा है कि नाट्यशास्त्र व्यापक रूप से रंगमंच के संबंध है। ठीक है, बिल्कुल सही है, रंगमंच से वो संबंधित है। कला के विभिन्न क्षेत्र नाट्यशास्त्र से संबंधित होते हैं। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर है नंबर टू, ये दोनों ही सही कथन है। तो ऐसे मोस्टली के तो दोनों ही कथन सही होते हैं। नेक्स्ट है कि सृजनात्मक आवेग समस्त कलाओं में एक प्रमुख बल है। सृजनात्मक आवेग बिल्कुल सही है। सरकार सर्वोच्च सत्ता की आनंद को अनुभूत करते हैं, कलाकार सर्वोच्च सत्ता के आनंद को अनुभव करते हैं। तो नो तो इसमें तो जो ए है वो सही है और जो आर है वो गलत है, क्योंकि सभी कलाकार ऐसा नहीं करते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ तैंतीसवां क्वेश्चन हमारा है कि माइकल एंजिलो की कला में मानव देह को हमेशा शक्तिशाली एवं गव्यात्मक पात्र के रूप में व्यक्त किया गया है। ठीक बात है। नेक्स्ट है क्योंकि उनका मानना है कि आत्मा आश्चर्यजनक रूप से शक्तिशाली है और देह पर पात्र की कैद से मुक्त होने के लिए निरंतर संघर्ष करती रहती है। दोस्तों जो ये सेकंड क्वेश्चन पॉइंट है इसका ये बिल्कुल ही गलत है। तो हम देख रहे थे क्वेश्चन नंबर 133 जो इसका है ए सही है और आर इसका जो पॉइंट है वो गलत है। एक सौ चौंतीसवां क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि रेखांकन में सामान्यतः फोर बी पेंसिल का प्रयोग किया जाता है और क्योंकि फोर बी पेंसिल में प्रयुक्त ग्रेफाइट कोमल होता है जिसके कारण उससे हल्की से लेकर गहरी आभा जो प्राप्त वो की जा सकती है। दोस्तों दोनों ही कथन सही हैं, तो नंबर थ्री जो है इसका आंसर है। ठीक है, दोनों ही कथन सही है। आगे हम देख ले एक सौ पैंतीसवां क्वेश्चन है जो इस प्रकार से है कि भारतीय परंपरा भारतीय पारंपरिक कला से दृढ़ है। तर्क क्या दिया है, क्योंकि इसकी सांस्कृतिक विरासत और पारंपरिक पृष्ठभूमि सुदृढ़ है। बिल्कुल दोस्तों दोनों ही जो कथन है वो सही है, तो बी इसका आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि प्रागैतिहासिक काल से ही कलाकारों के लिए प्रस्तर यानी कि पत्थर इंपॉर्टेंट रहा है। तर्क दिया है क्योंकि भावों की अभिव्यक्ति के लिए प्रचुर मात्रा में सुलभ और अधिक टिकाऊ था। बिल्कुल दोनों ही कथन दोस्तों उसके सही हैं, तो नंबर थ्री इसका आंसर। पुराने समय में जो आदि वो थे पत्थर का ही ज़्यादा प्रयोग करते थे इन कामों के लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि भारतीय कला समग्र रूप में अभिव्यंजनावादी है।
आर क्योंकि कला प्रारूप में ही जीवन शक्ति या प्राण अभिव्यक्ति में अंतर्निहित है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है नंबर टू। तो दोनों ही आंसर इसके सही हैं। आगे हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीसवां जो है कि पुनर्जागरण काल में परिप्रेक्ष्य एक महत्वपूर्ण त्रिआयामी दृश्य तत्व के रूप में उभरा है। ठीक है, परिप्रेक्ष्य की बात कर रहे हैं, त्रिआयामी बिल्कुल सही है। और पुनर्जागरण कालीन चित्रकारों ने त्रिआयामी प्रभावी सृजित करने के लिए परिप्रेक्ष्य का सिद्धांत का जो है वो प्रयोग किया है। तो दोस्तों बिल्कुल सही बात है। तो नंबर ए इसका सही है, नंबर वन इसका सही है पॉइंट। एक सौ उनतालीसवां क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि कांगड़ा और गुलेर चित्र शैली अपने सुकुमार रेखांकन और उद्धत रंगों के लिए विख्यात है। तर्क इसके अंदर दिया गया क्योंकि उन्होंने आरंभिक भारतीय तथा मुगल कला परंपरा की सर्वोत्कृष्ट उपलब्धियों को आत्मसात उन्होंने किया है। तो दोस्तों इसका जो क्वेश्चन है वो है दोनों ही सही हैं, बिल्कुल सही इनके कथन जो है व्याख्या की। इस प्रकार के क्वेश्चनों से दोस्तों हमें ज्ञान अर्जन होता है, तो इन क्वेश्चनों को बड़े ध्यान से पढ़ना जरूर से जरूर चाहिए। तो एक सौ चालीसवां क्वेश्चन हम देख लेते हैं जो है गौथिक कला में मूर्ति एवं की तुलना, मूर्ति एवं की तुलना चित्रकला की भूमिका कम रही है, क्योंकि चित्रकला की अपेक्षा नव स्थापत्य निर्माण में प्लास्टिक कलाओं का व्यक्त क्षेत्र जो है प्रदान किया गया है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन था एक सौ चालीस, जिसके दोनों ही कथन दोस्तों सही हैं। जरूर पढ़ें यदि कुछ नए क्वेश्चन आपको मिलते हैं। और दोस्तों आगे हम देखते हैं एक सौ इकतालीसवां क्वेश्चन हमारा कि राजस्थान की लोक चित्रकला शाहपुरा की फड़ चित्रों से जानी जाती है। राजस्थान की लोक चित्रकला शाहपुरा की फड़ चित्रों से जानी जाती है। फड़ चित्रकला तो हमने सुना है दोस्तों, वो शाहपुरा फड़ चित्र है। और राजस्थान की लोक चित्रकला उड़ीसा के पट चित्रों से भी जानी जाती है। तो हम देख सकते हैं तो इसका दोस्तों जो एक कथन है, ठीक है, पहला जो कथन है वो सही है, जो आर है वो गलत है, ठीक है, जो पीछे वाली लाइन है वो गलत है। ये राजस्थानी उड़ीसा की एक अलग कला है दोस्तों, वो राजस्थानी से संबंधित नहीं है। तो हम देख लेते हैं आगे हमारा क्वेश्चन है एक सौ बयालीसवां की प्राच्य दर्शन और कला भारतीय कलाकार की सोच प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। पाश्चात्य दर्शन और कला भारतीय कलाकार की सोच प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। पाश्चात्य कला यथार्थवाद ने भारतीय कला को भी अभिप्रेत नहीं किया है। दोस्तों इसका जो क्वेश्चन है वो टू इसका आंसर है, ये सही है, लेकिन जो है आर है वो गलत है, क्योंकि उन्होंने यथार्थवादी भारतीय कला को भी अभिप्रेरित उन्होंने किया है। तो आगे हम चलते हैं, एक सौ तैंतालीसवां क्वेश्चन हमारा है कि वास पेंटिंग में रंग सदैव कोमल और सूक्ष्म होते हैं। ठीक है, कोमल और सूक्ष्म होते हैं क्योंकि पानी के द्वारा घुलने से अतिरिक्त ठोस रंग निकल जाता है और केवल रंगों की पारदर्शी आभा सतह पर बच जाती है। तो इसका दोस्तों दोनों ही कथन सही है, ए और बी दोनों बिल्कुल सही हैं। आगे हम बात कर लेते हैं हमारे क्वेश्चन की, जो है एक सौ चौवालीसवां क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं और हम देखते हैं कांगड़ा की लघु चित्र अत्यधिक निश्चल और प्रशांत होने के कारण प्रसिद्ध है। हम्म, कांगड़ा की हम बात करें क्योंकि यह भारतीय काव्यात्मक रूपकों तथा मुगल लघु चित्रों की सुव्यक्तता पर आधारित है। ठीक है, इसके ऊपर मुगल का भी प्रभाव था दोस्तों, तो नंबर फोर इसका आंसर सही बनता है। तो आगे हम चलते हैं, एक सौ पैंतालीसवां क्वेश्चन है। काफ़ी लंबा वीडियो हो गया है दोस्तों, तो हम इसको एक्सप्लेन भी करना चाहते थे क्वेश्चंस को, तो जो हम नहीं कर पाए हैं। नेक्स्ट हमारा ये क्वेश्चन है कि रंग चक्कर में तृतीयक श्रेणी के रंग सादृश्य रंग के रूप में भी संबंधित हैं। तर्क इसका दिया गया है क्योंकि रंग चक्र में तृतीयक श्रेणी के रंग प्राथमिक और द्वितीयक श्रेणी के रंगों के बीच में स्थित होते हैं। यदि यदि रंग चक्कर बनाते हैं दोस्तों तो वो बीच में ही आएंगे। तो दो नंबर टू है कि ए और दोनों दोनों कथन ही वो सही है। हम देखते हैं एक सौ छियालीसवां क्वेश्चन हमारा है कि सारनाथ के सिंह शीर्ष की बहुस्तरीय अर्थ निकलते हैं, बिल्कुल सही है। और सिंह सिर धम्म और संघ के प्रतीक हैं और लाक्षणिक रूप से शाक्य मुनि एवं अशोक दोनों की चक्रवर्तिन रूप में प्रतिनिधित्व करता है, जिसकी कोष्ठकता तथा शक्ति चरों मूल दिशाओं को प्राप्त है, व्याप्त है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीसवां था, इसके आंसर दोनों ही सही है। ठीक है, तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि भारतीय रस सिद्धांत में नौवां रस शांत, बिल्कुल सही है, शांत रस है। नाट्य शास्त्र में भरत मुनि द्वारा वर्णित आठ रसों के अतिरिक्त था। इस क्वेश्चन में बहुत सारी जानकारियां दोस्तों, जरूर पढ़ें। और यह अभिनव गुप्त द्वारा प्रतिपादित किया गया। तर्क इसका दिया गया है, अभिनव गुप्त का मानना था कि जब मौन सभी भावनाओं से परे जाता है तो यह शांत रहता है तथा यह मौन की अवस्था में भी है, जिसे शांत रस के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। बिल्कुल सही, दोनों ही कथन दोस्तों इसके सही है, तो नंबर टू इसका आंसर हो गया। हम चलते हैं आगे, जो हमारा क्वेश्चन है वन एटी वन फोर्टी एट, यह सर्वमान्य है कि भाव और रस परस्पर संबंध रखते हैं। तर्क है क्योंकि समस्त कलाओं का लक्ष्य रस निष्पत्ति के संयोग प्रयोजन के लिए उन्नत भाव चित्र का सृजन करता है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है नंबर फोर दोनों ही सही है। ठीक है, तो हम चलते हैं आगे। हमारा वन फोर्टी नाइन क्वेश्चन आ गया है, जो है कि अजंता की चित्रकला जातक कथाओं पर आधारित है। बिल्कुल आधारित है दोस्तों, सभी जानते हैं। बुद्ध के जीवन की महत्वपूर्ण घटनाएं अजंता की चित्रकला में कभी चित्रित नहीं की गई है। तो दोस्तों इसमें पहला तो कथन सही है और जो आर है वो गलत है, तो नंबर टू इसका आंसर है, जबकि उसमें अजंता के ही बारे में, बुद्ध के बारे में ही बताया गया है। दोस्तों हम हम देखते हैं हमारा स्टूको पाषाण, सुनो, स्टूको कुषाण युग के दौरान काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी है दोस्तों इस क्वेश्चन के अंदर। स्टूको जो पत्थर है वो कुषाण काल के अंदर यूज किया गया। दौरान गांधार मूर्तिकला में सर्वाधिक लोकप्रिय माध्यम रहा। तर्क क्या है? स्टूको की आघात वर्धनीय प्रकृति के कारण यह कलाकार को प्राकृतिक सविस्तार तथा अभिव्यक्तियों हेतु क्षेत्रीय पत्थरों की मंगूर प्रकृति की तुलना में से ज़्यादा स्वतंत्रता प्रदान करता था। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है दोनों सही। तो इसी लास्ट क्वेश्चन के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा और।